तो यार देखो, आज का वीडियो होने वाला है तीन तगड़ा कैरेक्टर कॉम्बिनेशन के ऊपर। देखो, पहला Free Fire एंड अभी के Free Fire में जमीन आसमान का अंतर है। अभी के टाइम पर अगर आप Free Fire में प्रो बनना चाहते हो एंड किसी भी गेम को जीतना चाहते हो तो आपके पास स्किल होने के साथ साथ एक बेस्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन होनी चाहिए जो कि एनिमी के ऊपर भारी पड़ सके। एंड अभी के टाइम पर बंदे खास करके इन तीनों एक्टिव कैरेक्टर का यूज करते हैं, WUKONG, के या फिर Homer कैरेक्टर। तो इस वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आपको WUKONG के साथ किन किन कैरेक्टर्स को रखना है, के के साथ किन किन कैरेक्टर्स का यूज करना है एंड Homer के साथ कौन सी कैरेक्टर बेस्ट है, जैसे कि आपका गेम प्ले और भी ज्यादा पावरफुल बन सके। एंड इन तीनों कॉम्बिनेशन का खासियत है, आप इनको कहीं पर भी एंड किसी भी सिचुएशन में यूज कर सकते हो। clash squad में इसका यूज कर सकते हो, full map में इसका यूज कर सकते हो, रश करने के टाइम भी इसका यूज कर सकते हो, सर्वाइव करने के लिए इसका यूज कर सकते हो एंड अपना बचाव भी इस कॉम्बिनेशन में कर सकते हो। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं WUKONG character combination से। बट उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है मेरे भाई, आप वीडियो देखते हो बट सब्सक्राइब क्यों नहीं करते हो यार? आपका लाइक एंड सब्सक्राइब से मुझे खुशी मिलती है। चलो इतना टाइम एंड मेहनत करके वीडियो बनाया है एंड आपको अच्छा लगा तो कर दिया करो यार लाइक एंड कमेंट। ओके, अभी देखते हैं WUKONG के साथ आपको किन किन कैरेक्टर्स का यूज करना है। सबसे पहले नो डाउट WUKONG का स्किल रहेगा एंड WUKONG का एबिलिटी तो आपको पता ही है, एक बंदे को नॉकडाउन करो झाड़ी बन जाओ, फिर से दूसरे बंदे को नॉकडाउन करके झाड़ी बन जाओ एंड ऐसे करके जितनी बार आप एनिमी को नॉकडाउन करोगे आप WUKONG का स्किल को दोबारा फिर से यूज कर पाओगे। I know आपको पता था बट फिर भी जिनको पता नहीं था अब पता लग चुका है। ओके, WUKONG का कॉम्बिनेशन में जो आपको सेकंड कैरेक्टर रखना है वो अपडेट के बाद इतना पावरफुल बन चुका है, आप उसका यूज करके आसानी से एनिमी पर रश करके उसको मार पाओगे एंड उसका नाम है दसा कैरेक्टर। ना मुन्ना ना, आपको क्या लगता है दसा की एबिलिटी है रिकॉइल को कम करना एंड फॉल डैमेज को कम करना? आप सही थे बट अपडेट से पहले तक, क्योंकि अभी जो OB39 update गया है उनमें बहुत सारे कैरेक्टर्स का एबिलिटी को बदल दिया गया है, उनमें से दसा भी एक है एंड यकीन मानो दसा की एबिलिटी और ज्यादा खतरनाक बन चुका है। अभी अगर आप दसा का यूज करके किसी भी एनिमी को नॉकडाउन करोगे या फिर किल करोगे, दसा अपनी हाईलाइट मोड में आ जाएगी एंड 6 सेकंड के लिए आपका गन का रेट ऑफ फायर 18% बढ़ जाएगा एंड उस टाइम आपका मूवमेंट स्पीड भी 12% बढ़ जाएगा। एंड इतना नहीं, और सुनो, अगर आप उसी 6 सेकंड के अंदर और किसी बंदे को मार देते हो तो फिर से आपका 6 सेकंड के लिए rate of fire and movement speed बढ़ जाएगा, बट इस टाइम आपका 18% के बदले 22% रेट ऑफ फायर बढ़ जाएगा एंड 12% के बदले 15% मूवमेंट स्पीड और ज्यादा बढ़ जाएगा। आप इमेजिन करो आप एक बंदे को नॉक कर चुके हो एंड आपके हाथ में शॉटगन या फिर P90 जैसी गन है एंड आपके सामने और 2-3 बंदे हैं, तो उसी सिचुएशन में आपका स्पीड 12% से भी ज्यादा बढ़ जाएगा एंड आपका गन से नॉर्मल जैसे गोली निकलता है उससे 18% ज्यादा स्पीड से गोली निकलेगा एंड ऐसे करके आप एक पूरी स्क्वाड का 4 बंदों को उड़ा पाओगे। अभी आप लोग ये सोचोगे शक्ति भाई ये बॉलीवुड का मूवी थोड़ी ना है, हमारे हीरो को गुंडे 1000 गोली मारेंगे उसको एक भी गोली नहीं लगेगा, बट हीरो 6 गोली में सारे गुंडों को मार देगा।
क्यों हिला डाला ना?
हम जब भी चार बंदों को मारेंगे, कम से कम उनमें से दो तीन बंदे हमें भी डैमेज देंगे ना। ऐसे तो हमारा एचपी जल्दी खत्म हो जाएगा एंड रेट ऑफ फायर बढ़ने से पहले ही हम निपट जाएंगे। तो इसीलिए इस कॉम्बिनेशन का तीन नंबर कैरेक्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि फाइट के बीच में आपका हेल्थ को ऑटोमेटिक बढ़ाएगा एंड आपको मरने से बचाएगा। एंड उसका नाम है जोटा कैरेक्टर। क्यों जोटा बताता हूं। जोटा का एबिलिटी है जब भी आप एनिमी को मारोगे धीरे धीरे जोटा आपका एचपी को बढ़ाता रहेगा। एंड अगर आप एनिमी को नॉकडाउन या फिर डायरेक्ट किल कर देते हो तो जोटा आपको इंस्टेंट 40 एचपी देता है, जो कि फाइट के बीच में आपको जिंदा रखेगा। एंड इस कॉम्बिनेशन में जो लास्ट कैरेक्टर रहेगा वो आप अपने मर्जी एंड अपना फेवरेट कैरेक्टर रख सकते हो, बट मैं रिकमेंड करूंगा लास्ट स्लॉट में आपको मोको कैरेक्टर का यूज करना है, जो कि एनिमी का लोकेशन आपको देता रहेगा, जिससे एनिमी आपसे डैमेज होकर बचकर भाग नहीं पाएगा। ओके, नेक्स्ट बारी आता है हमारा के कैरेक्टर कॉम्बिनेशन की। देखो, मानो या फिर ना मानो, पिछले कुछ अपडेट के बाद के कैरेक्टर को बहुत सारे बंदे यूज करने लगे हैं एंड करे भी क्यों ना, हैरान होने की बात नहीं है। अभी के टाइम पर के एक इकलौता ऐसा कैरेक्टर है जो कि सही मायने में आपको अनलिमिटेड एचपी देता है एंड उस एचपी पावर को आप रस करने के लिए भी यूज कर सकते हो या फिर सर्वाइव करने के लिए भी यूज कर सकते हो। देखो, एक अच्छा एंड ऑलराउंडर कॉम्बिनेशन का फायदा यह है कि आप उससे अटैक करने के साथ साथ अपना बचाव भी कर सकते हो। आपको फाइट करने के लिए पावर भी मिलेगा एंड उसके साथ साथ एनिमी के डैमेज से बचने के लिए एचपी भी मिलेगा। तो इसीलिए इस कॉम्बिनेशन का जो मेन कैरेक्टर रहेगा ऑफकोर्स के ही रहेगा, जो कि आपको ईपी के साथ साथ एचपी देगा। एंड इस कॉम्बिनेशन में सेकंड कैरेक्टर जो रहेगा उसका काम ये होगा, एनिमी आपको जब भी मारेंगे डैमेज देंगे, आपको डैमेज कम पड़ेगा। एंड उस कैरेक्टर का नाम है जे बीप्स यानी जस्टिन बीबर। इसका सिंपल काम है, आपके पास अगर ईपी होगा, जो कि आपके पास होगा ही क्योंकि के कैरेक्टर आपका ईपी को फुल करता रहता है। अगर एनिमी आपको डैमेज देता है तो जस्टिन बीबर कैरेक्टर थोड़ा ईपी खाएगा एंड आपको एनिमी के गोलियों से प्रोटेक्शन देगा, जिससे आपको कम से कम डैमेज पड़ेगा। एंड इस कॉम्बिनेशन में जो आपको तीन नंबर कैरेक्टर यूज करना है वो आपका किल को चोरी होने नहीं देगा। अगर आप किसी बंदे को नॉकडाउन करते हो तो उसका मरना पक्का है, समझो वो इतनी आसानी से रिवाइव नहीं हो पाएगा। यस, मैं बात कर रहा हूँ रफाइल कैरेक्टर की, जो कि मेरा पर्सनल फेवरेट कैरेक्टर भी है। देखो, रफाइल का माइंड ब्लोइंग एबिलिटी है, अगर आप रफाइल को लेकर किसी भी मार्क्समैन गन यूज करते हो, जैसे कि एसवीडी हो गया, उड़पिकर हो गया, एस हो गया, या फिर आप स्नाइपर लवर हो, तो इन गन को यूज करने से रफाइल उनमें पहले से साइलेंसर लगा देगा। एंड रफाइल का मेन काम तो बाकी है, अगर आप रफाइल को यूज करते हुए इन गन से किसी को नॉकडाउन करते हो तो वो कुछ ही सेकंड में अपना दम तोड़ देगा एंड आपको अपना किल आसानी से मिल जाएगा। ओके, के कैरेक्टर कॉम्बिनेशन में जो आपको लास्ट कैरेक्टर रखना है, अगर आप स्नाइपर चलाते हो या फिर लॉन्ग रेंज से फाइट करके अपना टीम को सपोर्ट करते हो, आपके लिए बेस्ट होने वाला है, जिसका नाम है मारो कैरेक्टर, जिसका बहुत ज्यादा सिंपल काम है।
लॉन्ग रेंज पर एनिमी को कम डैमेज पड़ता है, बट मारो को यूज करने से अगर ज्यादा दूर एनिमी होगा तो उसको और ज्यादा डैमेज पड़ेगा, जिसका यूज करके आप आसानी से लॉन्ग रेंज से बिना एनिमी के पास जाए उसको मार पाओगे। ओके, अभी टाइम आ चुका है हमारा लास्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन की, जो कि है Homer combination. देखो Homer एक न्यू कैरेक्टर है जो कि अभी अभी आया है, इतना पुराना कैरेक्टर नहीं है, बट इसका तगड़ा एबिलिटी की वजह से अभी ज्यादातर बंदे इसको clash squad में यूज करना पसंद करते हैं। अगर आप Homer कैरेक्टर यूज करते हो तो ये कॉम्बिनेशन आपको डेफिनेटली यूज करना है। सबसे पहले इस कॉम्बिनेशन में ऑफ कोर्स Homer रहेगा। अरे उसका ही कॉम्बिनेशन है, वो बेचारा कहाँ जाएगा। देखो Homer का काम आपको फटाफट से बता देता हूँ। Homer के पास एक ड्रोन है जिसको वो सबसे पास जो एनिमी होगा उसके ऊपर फेंकता है एंड वो ड्रोन एनिमी पर लगते ही फट जाता है एंड वो ड्रोन फटते ही कुछ टाइम के लिए एनिमी फ्रीज हो जाता है, ना वो ज्यादा हिल डुल पाता है ना ही आपको उस टाइम मार पाता है, क्योंकि उस टाइम उसका गन का रेट ऑफ फायर भी कम हो जाता है। एंड उसी बीच आप एनिमी को गोली मार के या फिर नेड फेंक कर मार सकते हो। नेड से याद आया, इस कॉम्बिनेशन में जो सेकंड कैरेक्टर रहेगा वो ग्रेनेड करने में मास्टर है एंड इस वाली अपडेट में उसका पावर को और भी ज्यादा बढ़ा दिया गया है। वो और कोई नहीं, उसका नाम है अल्वारो कैरेक्टर। देखो बात करें नॉर्मल अल्वारो की, अल्वारो लेकर जब भी आप नेड करते हो एनिमी को नॉर्मल से 20% ज्यादा डैमेज पड़ता है एंड ग्रेनेड फटने का जो एरिया होता है अल्वारो उस एरिया को भी बढ़ा देता है। एंड ये तो पहले से ही तगड़ा था, उसके ऊपर अभी गेम में इलाइट अल्वारो आ चुका है। अभी आप अल्वारो लेकर एक ग्रेनेड करोगे एनिमी के पास चार नेड होके जाएगा। बिल्कुल हमारे महाभारत में अर्जुन जैसे एक तीर चलाते हैं बट वो जाते जाते बहुत सारे हो जाता है, वैसे ही आप एक नेड करोगे तो एनिमी के पास चार होके जाएगा, जिसमें एनिमी बच जाएगा ये सोचना उसका बचपना हो सकता है। ओके, फाइट लेने के लिए, अटैक करने के लिए तो ये दो कैरेक्टर हो गया, बट अगर एनिमी आपको मारता है, डैमेज देता है तो अपना एचपी को जल्दी कैसे बढ़ाएं, तो इसीलिए इस कॉम्बिनेशन में जो तीन नंबर कैरेक्टर रहेगा वो है फॉर्ड कैरेक्टर। एंड अगर आप अभी भी सोचते हो फॉर्ड का काम जोन के बाहर डैमेज को कम करना है तो भाई आपका सोच ओबी थर्टी नाइन अपडेट के बाद पुराना हो चुका है। फॉर्ड का एबिलिटी अभी बिल्कुल चेंज है। अभी फॉर्ड कैरेक्टर को यूज करने से क्या होगा, अगर आपको डैमेज पड़ता है फॉर्ड आपको थर्टी एचपी देगा, वो भी तीन सेकंड में, एंड उसके बाद वो ट्वेंटी सेकंड के लिए कूल डाउन में चला जाएगा। एंड फिर से अगर ट्वेंटी सेकंड के बाद एनिमी आपको डैमेज देता है तो फिर से फॉर्ड आपको थर्टी एचपी देगा। एंड फॉर्ड का एक और भी एबिलिटी है, अगर आपका फॉर्ड कूल डाउन में है एंड आपने अपना एक्टिव कैरेक्टर स्किल यूज किया, सपोज मैं Homer का स्किल यूज किया, तो फॉर्ड कैरेक्टर का कूल डाउन टाइम तुरंत खत्म हो जाएगा और 20 सेकेंड टाइम नहीं लेगा। मतलब फाइट के बीच में आपको एचपी मिलता रहेगा, जिससे आप इतनी जल्दी हार नहीं मानोगे एंड एनिमी को आसानी से मार पाओगे। ओके, इस कॉम्बिनेशन में जो लास्ट कैरेक्टर रहने वाला है वो थोड़ा सा चटपटा है। मतलब अगर आप clash squad में इस कॉम्बिनेशन का यूज करना चाहते हो तो इस कॉम्बो का लास्ट कैरेक्टर आपको रखना है एंटोनियो कैरेक्टर, जिसका काम यह है एंटोनियो हर राउंड के स्टार्टिंग में आपको एक्स्ट्रा 40 एचपी देता है, जिससे आपको थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा एडवांटेज रहेगा। आपका एचपी यानी हेल्थ सामने वाला एनिमी से ज्यादा रहेगा तो जीतने का चांस भी आपका ज्यादा रहेगा। एंड अगर आप इस कॉम्बिनेशन को full map में यूज करना चाहते हो तो एंटोनियो को रिप्लेस करके यहाँ पर आपको लुकेटा का यूज करना है, जिसका काम है जैसे ही आप दो एनिमी को किल करोगे तो आपका एचपी स्लॉट में 50 एचपी बढ़ जाएगा, जिससे डेफिनेटली आपको एडवांटेज मिलेगा। अगर आप जानना चाहते हो आप अपना एचपी को 200 से कैसे 400 से ऊपर कर सकते हो कैरेक्टर्स का यूज करके, then left वाली वीडियो को देख लो। एंड अगर आप जानना चाहते हो अपडेट के बाद किन किन कैरेक्टर्स का एबिलिटी को चेंज किया गया है तो ये राइट वाला वीडियो को देख लो, आपका काम का है।